नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। दोस्तों हम जानेंगे कि सर्दियों में गुलाब के पौधे पर ज़्यादा फूल कैसे पाएं। सर्दियों में जो गुलाब के पौधों पर फूल आते हैं वो छोटे हो जाते हैं, तो उनका साइज हम कैसे बड़ा करें। आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र लेकर आए हैं जिनसे आपके गुलाब के पौधे पर ज़्यादा फूल आने लगेंगे और फूलों का साइज बड़ा होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, सामने जो आप गुलाब का पौधा देख रहे हैं, सर्दियों में भी कितने ज़्यादा इस पर फूल आए हुए हैं। फूलों का साइज भी बहुत बड़ा है। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, कुछ फूल आपको छोटे इस पर नज़र आ रहे होंगे, तो हम इन्हें कैसे बड़ा करें इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ आपको बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। जैसा कि दोस्तों हम सभी जानते हैं कि गुलाब को सर्दियों का मौसम बहुत ही पसंद होता है। सर्दियों में गुलाब की बहुत अच्छे से ग्रोथ भी चलती है और इस पर ज़्यादा भी फूल आते हैं। फिर भी इस मौसम में आपके गुलाब के पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं, कलियां नहीं बन रही हैं और आप इस समस्या से बहुत परेशान हैं। आप चाहते हैं कि हमारे गुलाब के पौधे फूलों से भरे रहें इसी तरह। ये देखिए दोस्तों, तो आपके गुलाब के पौधे इसी तरह बिल्कुल फूलों से भरे रहेंगे। तो इसमें दोस्तों आपको यही करना है कि आपको ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। दूसरा काम दोस्तों हमें ये करना है, जब भी हमारे गुलाब के पौधे पर जो पत्तियां ख़राब नज़र आए, यानी इस पर फंगस आपको नज़र आए मिट्टी में या पौधे पर, तो आपको ये काम करना है, इस पर साफ फंगीसाइड का स्प्रे कर देना है। ये सबसे पहले फंगस से बचाना है ताकि हम गुलाब के पौधे से ज़्यादा फूल ले सकें। तो ये काम आपको करना है दोस्तों। इसके अलावा इस पौधे के लिए धूप सब कुछ है। जितनी ज़्यादा ये पौधा धूप में रहेगा आपका पौधा उतनी ही ग्रोथ करेगा और आपके पौधे पर जो ग्रोथ निकल के आएगी वो बहुत मजबूत ग्रोथ निकल के आएगी और उसके जो फूल आएंगे वो कुछ इस तरह के फूल आएंगे। अब दोस्तों बात आ जाती, ग्रोथ भी निकल आती है, पर हम अपने गुलाब के पौधे पर सबसे ज़्यादा फूल कैसे पाएँ। तो दोस्तों इसी के लिए हम एक फर्टिलाइज़र लेकर आए हैं, उससे आपके गुलाब के पौधे पर ज़्यादा फूल आने लगेंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को बता ही देता हूँ। और दोस्तों इसकी मिट्टी हमें ऐसी रखनी है, भुरभुरी, ज़्यादा हमें उसमें नमी नहीं रखनी है। गुलाब के पौधे को ज़्यादा पानी पसंद नहीं है। वैसे ये सर्दियों का मौसम गुलाब के लिए बहुत ही अच्छा मौसम माना गया है, इसकी सर्दियों में बहुत ही अच्छे से ग्रोथ भी चलती है। तो चलिए दोस्तों जल्दी से हम इस गुलाब के पौधे की अच्छे से एक बार गुड़ाई कर लेंगे ताकि हम आपको वो फर्टिलाइज़र उन्हें बता सकूं और इस पौधे में डाल सकूं। यहाँ पर दोस्तों इसकी ब्रांचेस जो आप देख रहे हैं इस तरह से इन पर जो कुछ हल्की हल्की सी आपको ग्रोथ नज़र आएगी। तो चलिए जल्दी से हम इस काम को भी किए लेते हैं। गुलाब के पौधे की हमें नॉर्मल गुड़ाई करनी होगी, हमें ज़्यादा बेहतर गहरी गुड़ाई नहीं करनी होगी।
यदि हम बेहतर इसकी गुड़ाई करेंगे ज़्यादा नीचे तो इसकी जो जड़ है वो कटने का डर रहेगा। तो दोस्तों बस आपको यही करना है कि हल्की सी आप अपने गुलाब के पौधे की गुड़ाई करें, जैसे कि मैं कर रहा हूँ उस तरह से। तो गुड़ाई करने के बाद में दोस्तों आप इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। तो चलिए दोस्तों जल्दी से हम इस पौधे की गुड़ाई किए लेते हैं और इसे 10 मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। दोस्तों हमने इस पौधे की अच्छे से गुड़ाई कर दी है। अब इसकी जो मिट्टी है हम हल्के हाथ से इस मिट्टी को तोड़े देते हैं। इसे धूप में फिर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद में हम इसमें फर्टिलाइज़र डालेंगे। तो 10 मिनट बाद हम आपसे फिर मिलेंगे। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं और इसकी सॉइल मीडिया कुछ इस तरह की हो चुकी है। दोस्तों अब जान लेते हैं कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र के बारे में जो कि गुलाब को सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा पसंद है। दोस्तों ये पोटास है, इससे हमारे पौधे पर अधिक फूल आते हैं। अधिक फूल लेने के लिए दोस्तों आप आठ दिन में एक चम्मच आसानी से गुलाब के पौधे में डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं केवल यहाँ पर एक चम्मच डालूँगा अपने गुलाब के पौधे में। अब दूसरी चीज़ जो दोस्तों हमने ली है ये भी हम आपको बता देते हैं। दोस्तों ये मैग्नीशियम सल्फेट हमने यहाँ पर ली हुई है। मैग्नीशियम सल्फेट का काम ये है कि जो भी हम अपने गुलाब के पौधे में फर्टिलाइज़र डालते हैं उसे पौधे तक पहुंचाना ये काम करती है। जो यहाँ पर हमने ये दोनों चीज़ें ले ली हैं दोस्तों, अब इन्हें हमें करना क्या है, अब इस गुलाब के पौधे में हम आसानी से डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों जैसे हम डाल रहे हैं इसी तरह से आपको ये चीज़ें डालनी है गुलाब के पौधे पर ज़्यादा फूल लेने के लिए। और दोस्तों इससे बड़े भी गुलाब के पौधे के जो फूल हैं वो बड़े हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों जल्दी से हम इन दोनों चीज़ों को डाले लेते हैं। दोस्तों ये चीज़ आपको अपने गुलाब के पौधे में डाल देनी है। उसके बाद में दोस्तों हम इसमें पानी डाल देंगे और जब पौधे पर जो ग्रोथ अच्छी से निकल के आएगी उसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। तो चलिए दोस्तों जल्दी से अब इसमें हम पानी भी डाले देते हैं। दोस्तों हम पानी भी उतना ही डालेंगे जितना पौधे के विकास के लिए ज़रूरत है, ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने पानी इसमें अच्छे से डाल दिया है। अब दोस्तों इसे मैं धूप में रख दूंगा क्योंकि सर्दियों की धूप ज़्यादा तो पड़ती नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों डालकर तैयार कर दिया है मैंने। अब यहाँ पर जो गुलाब का पौधा देख रहे हैं, जो फूल का साज है, इससे भी बड़ा साज निकल के आएगा। दोस्तों उम्मीद है आज की वीडियो आपको अवश्य पसंद आई होगी। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों अगली वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।